हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Tech Saabji में। दोस्तों सबसे पहले आप सभी से माफ़ी चाहता हूँ कि काफ़ी लंबे टाइम से दोस्तों वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा था। सो फाइनली अब कोशिश करूँगा कि रेगुलर आपके लिए वीडियो अपलोड करता रहूँ। और चलिए दोस्तों बात करते हैं आज के हमारे टॉपिक के बारे में। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो UP Board Private Form से रिलेटेड है, यानी जो भी छात्र है यूपी बोर्ड के माध्यम से 10th या 12th प्राइवेट करना चाहता है, चाहे वो संपूर्ण विषय के साथ हो या फिर एक या दो विषय के साथ में यूपी बोर्ड के माध्यम से 10th या 12th करना चाह रहा है, तो बिल्कुल ऐसे छात्र आवेदन आप कर सकते हैं। हर वर्ष की तरह स्टूडेंट्स को इंतजार रहता है कि भाई आ, कब प्राईवेट फोर्म आ रहे हैं कब नहीं आ रहे, तो अब जो भी छात्र हैं आवेदन आप कर सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो में आपको सारी टोटल प्राईवेट फोर्म से रिलेटेड जानकारी मिलने वाली है और वीडियो को लास्ट तक आप देखें, क्योंकि काफ़ी सारे आपके ऐसे आ, सवाल भी मैंने इसमें इंक्लूड किए हैं कि जो अधिकतर आपके आ, मन में रहते हैं, स्टूडेंट्स के मन में रहते हैं, और कहाँ से आपको आवेदन करना है, कितनी फ़ीस आपको प्राइवेट के लिए पे करनी होती है, और का और और भी कई सारे ऐसे सवाल हैं जो आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो दोस्तों जो भी हमारे नए व्यूअर्स हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे कि आपको जो नई वीडियोज़ हैं वो आपको मिलती रहें। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं पूरी डिटेल के साथ में कि किन किन कंडीशंस में स्टूडेंट्स यूपी बोर्ड के माध्यम से 10th या 12th प्राइवेट कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहली जो कंडीशन हमारी आती है यूपी बोर्ड में वो आती है फेल छात्रों वाली, यानी जो स्टूडेंट्स यूपी बोर्ड से 10th या 12th में फेल हैं या फिर सीबीएसई बोर्ड के फेल छात्र रहे हों या फिर किसी अन्य बोर्ड के छात्र हैं जो फेल हैं और वो अब यूपी बोर्ड के माध्यम से 10th या 12th प्राइवेट करना चाहते हैं। मान लीजिए कोई छात्र सीबीएसई बोर्ड का है, दस वर्ष पहले या पाँच साल पहले या छः साल पहले जब भी वो फेल हुआ हो और अब वो यूपी बोर्ड के माध्यम से अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू करना चाहता है, यूपी बोर्ड के माध्यम से अपनी 12th दोबारा करना चाहता है। मान लीजिए वो पहले 12th में फेल था तो अब 12th को अपनी करना चाहता है, या फिर किसी अन्य बोर्ड से भी क्यों ना हो, तो वो यदि प्राइवेट यूपी बोर्ड के माध्यम से अपनी पढ़ाई को करना चाह रहा है तो बिल्कुल वो ऐसे छात्र भी आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों दूसरी कंडीशन आती है यहाँ पर दोस्तों 9th पास स्टूडेंट, यानी ऐसे छात्र जो अपनी 9th पास उन्होंने कर ली है, उसके बाद में उन्होंने अपनी पढ़ाई छोड़ दी है, यानी ड्रॉप आउट कर दी है। तो चाहे वो किसी भी बोर्ड के क्यों ना रहे हो, यानी 9th उन्होंने चाहे सीबीएसई बोर्ड से की हो या फिर किसी अन्य बोर्ड से क्यों ना की हो या फिर यूपी बोर्ड से हो, सो ऐसे छात्र भी यदि अब अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू करना चाहते हैं तो वो भी यूपी बोर्ड के माध्यम से 10th प्राइवेट कर सकते हैं। चलिए दोस्तों बात करते हैं अगली कंडीशन के बारे में। दोस्तों ऐसे छात्र जो 12th में कंप्लीट सब्जेक्ट में पास आउट हैं या फिर 10th में पास आउट हैं, चाहे वो सीबीएसई बोर्ड के हो या फिर यूपी बोर्ड या फिर किसी अन्य भी बोर्ड के भी क्यों ना हो, और वो यदि एक या दो विषय या तीन विषय के साथ में यूपी बोर्ड के माध्यम से 10th या 12th करना चाह रहे हैं प्राइवेट, तो बिल्कुल ऐसे छात्र विनियम के अंतर्गत, यानी जो नियम कहलाया जाता है विनियम के अंतर्गत ऐसे छात्र एक या दो या तीन विषय के साथ में यूपी बोर्ड के माध्यम से 10th या 12th कर सकते हैं प्राइवेट। अच्छा, यहाँ पर अधिकतर सवाल रहता है कि भाई क्यों एक या दो तीन विषय के साथ में अधिकतर स्टूडेंट क्यों करते हैं। तो दोस्तों यहाँ ऐसा है, देखिए मान लीजिए पहले आपने जो अपने ट्वेल्थ की है वो आर्ट साइड से की है, और यदि आप चाह रहे हैं कि भाई मेरे पास साइंस साइड से भी ट्वेल्थ होती तो मैं जो neet ug है या मेडिकल लाइन में चला जाता, तो या फिर ऐसे छात्र जिन जो वैकेंसी बहुत बहुत सारी वैकेंसीज़ में प्राविधिक कला मांगी जाती है, संस्कृत मांगी जाती है, उर्दू मांगी जाती है, जबकि आपने पहले नहीं पढ़ी है, तो आप एक या दो विषय के साथ में यूपी बोर्ड के माध्यम से प्राइवेट देने के बाद आप एलिजिबल हो जाते हैं इन सब चीज़ों के लिए। यानी इन इस तरीके की एजुकेशन में यदि आप जाना चाह रहे हैं या फिर वैकेंसीज में मांगा जाता है तो आप बिल्कुल एलिजिबल हो जाते हैं। तो इसलिए दोस्तों इस तरीके से छात्र एक या दो विषय के साथ में इंटरमीडिएट कर लेते हैं। मान लीजिए किसी छात्र ने ट्वेल्थ अपनी चाहे यूपी बोर्ड से की हो या सीबीएसई बोर्ड से या फिर किसी अन्य बोर्ड से भी हो, और उसके जो सब्जेक्ट्स हैं आर्ट साइड से पहले उसने की है Hindi, English, history, political and sociology, ये पांच सब्जेक्ट के साथ उसने ट्वेल्थ की हुई है अपनी पहले, और वो चाहता है कि भाई सीबीएसई यूपी, और वो चाहता है कि भाई साइंस साइड से भी मैं कर लूँ। तो ऐसी स्थिति में दोस्तों उन स्टूडेंट्स को only physics, chemistry and biology, यानी साइंस विज्ञान वर्ग की तरफ जाना चाहता है, Biology वर्ग की तरफ जाना चाहता है, तो तीन सब्जेक्ट्स के साथ एग्जाम देने की आवश्यकता होती है यूपी बोर्ड के माध्यम से, तो उसे एलिजिबिलिटी मिल जाती है एज ए Biology वर्ग छात्र की। ऐसे छात्र नी, neet ug के लिए भी आवेदन कर पाते हैं, वो एलिजिबल हो जाते हैं। इसी तरीके से यदि आप मैथ स्ट्रीम चाहते हैं तो फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स, इन तीन सब्जेक्ट्स के साथ एग्जाम देने की यूपी बोर्ड के माध्यम से आपको आवश्यकता होती है। तो इस तरीके से आप एज ए समकक्ष हो जाते हैं साइंस स्ट्रीम स्टूडेंट, या फिर आप कॉमर्स साइड से की है, इस तरीके से छात्र अपने सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन बना सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों आपको ये बताना चाहता हूँ कि भाई ट्वेल्थ में मैक्सिमम आप फोर सब्जेक्ट के साथ विनियम के अंतर्गत आप दोबारा से दे सकते हैं प्राइवेट। और यह शर्त ये रहती है कि भाई आप डिफरेंट सब्जेक्ट के साथ आप यहाँ एग्जाम देते हैं, ऐसा नहीं कि भाई सेम सब्जेक्ट के साथ आप दोबारा से कर लें कि भाई मेरे पहले नंबर कम थे और मैं दोबारा से नंबर बढ़वाने के लिए इस तरीके से विनियम के अंतर्गत मैं अप्लाई कर देता हूँ, तो ऐसा नहीं होता दोस्तों, ठीक है। दूसरा, इसी तरीके से टेंथ में भी यही नियम है दोस्तों, विनियम के अंतर्गत यदि टेंथ में कोई छात्र है, यदि संस्कृत या उर्दू या किसी भी सब्जेक्ट से यदि करना चाहता है तो इस तरीके से वो भी विनियम के अंदर टेंथ में भी कर सकता है, क्योंकि काफ़ी काफ़ी सारी वैकेंसीज में मांगा जाता है कि भी टेंथ में आपके पास संस्कृत होनी चाहिए और उर्दू होनी चाहिए। इस तरीके से जो भी आपका सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन आप बनाना चाहते हैं तो बिल्कुल आप टेंथ में भी इस तरीके से कर सकते हैं। तो यहाँ टेंथ में विनियम के अंतर्गत आप मैक्सिमम फाइव सब्जेक्ट के साथ कर सकते हैं, फाइव डिफरेंट सब्जेक्ट के साथ में। चलिए दोस्तों बात करते हैं अगली कंडीशन के बारे में। दोस्तों ऐसे छात्र जो इलेवेंथ पास करने के बाद में, उसके बाद में उन्होंने काफ़ी सारी साल का उनका गैप हो गया है और वो प्राइवेट ट्वेल्थ करना चाहते हैं, तो दोस्तों ऐसे छात्र एक वर्षीय पत्राचार श्रेणी में अपना पंजीकरण कराने के बाद में प्राइवेट आवेदन कर लेते हैं। तो दोस्तों इसी तरीके से ऐसे छात्र जो मान लीजिए टेंथ पास आउट करने के बाद में कई साल का गैप हो गया है और वो अपनी पढ़ाई को छोड़ चुके हैं, रेगुलर करी थी उन्होंने पहले, और अब वो चाहते हैं कि भाई वो अपनी पढ़ाई को दोबारा से कंटिन्यू कर ले, तो वो ऐसे छात्र भी दो वर्षीय पत्राचार श्रेणी के अंतर्गत पंजीकरण कराने के बाद में यूपी बोर्ड के माध्यम से प्राइवेट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये कुछ कंडीशंस थी हमारी जो मैंने आपको डिटेल में बताई हैं। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कि लास्ट डेट कब तक है और कितनी फीस हमें प्राइवेट के लिए पे करनी होती है।
तो दोस्तों ये माध्यमिक शिक्षा परिषद का ऑफिशियल लेटर है जो जारी किया गया है और इसमें सारी डिटेल हम जानेंगे कि भाई कितनी डेट तक हम आवेदन कर सकते हैं और कितनी फ़ीस स्टूडेंट्स को प्राइवेट के लिए पे करनी होती है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिएगा आप, यहाँ लिखा है कि संचालित वर्ष 2024 की हाई स्कूल तथा इंटरमीडिएट की परीक्षाओं में सम्मिलित होने वाले संस्थागत एवं व्यक्तिगत परीक्षार्थियों के लिए जो डेट है वो समय सारणी ये इसके अंतर्गत सारी दी गई है। तो यहाँ पर जो डेट है दोस्तों, लास्ट डेट स्टूडेंट्स को एडमिशन लेने की, तो यहाँ आता है नंबर वन में देखिए, संस्था के प्रधानाचार्य द्वारा छात्र ओब्लिक छात्राओं का कक्षा 10 एवं 12 में प्रवेश लेने तथा परीक्षा शुल्क प्राप्त करने की जो अंतिम तिथि है वो 5 अगस्त है। यानी स्टूडेंट्स जो एडमिशन लेंगे स्कूल में वो 5 अगस्त तक स्टूडेंट्स एडमिशन लेंगे, जो भी निर्धारित सेंटर हैं प्राइवेट के लिए, तो 5 अगस्त तक अपनी फ़ीस वीस जमा करके स्कूल के अंदर एडमिशन लेंगे। उसके बाद में स्कूल का काम शुरू हो जाता है, यानी स्कूल के स्तर का काम रह जाता है, यानी जो विद्यालय है वो यहाँ अगले स्टेप में ये है कि भाई संस्था के प्रधान द्वारा समस्त जो स्टूडेंट्स हैं उनकी जो फीस है उसको चालान के माध्यम से बैंक में जमा कराई जाती है। यानी ये स्कूल के स्तर का काम है, यानी जो स्टूडेंट्स आपका काम सिर्फ ओनली पाँच अगस्त तक है, जब स्टूडेंट्स पाँच अगस्त तक एडमिशन ले लेंगे उसके बाद में दस अगस्त तक स्कूल के लिए आदेश है कि वो दस अगस्त तक उनकी फ़ीस बैंक में जमा कराएंगे। और जब उनकी फ़ीस दस अगस्त तक जमा हो जाएगी तो उसके बाद में उनका जो डाटा है नंबर तीन पर है, उन्हें ऑनलाइन उनका डाटा, स्टूडेंट्स का डाटा ऑनलाइन पोर्टल पर चढ़ाना होता है। तो उसकी जो डेट है सोलह अगस्त तक, यानी स्टूडेंट्स एडमिशन लेंगे पाँच अगस्त तक, फिर आपकी जो फीस है वो स्कूल के माध्यम से माध्यम से दस अगस्त तक उन्हें जमा कराई जाएगी। और फिर सारी जो डाटाबेस है, जो भी स्टूडेंट्स का डाटा है वो सारा ऑनलाइन स्टूडेंट्स का डाटा स्कूल के माध्यम से सोलह अगस्त तक चढ़ाया जाएगा। तो इसके बाद में दोस्तों यदि आप दस अगस्त के बाद आप एडमिशन के लिए जाते हैं तो यहाँ सीधा सीधा लिखा है, देखिए दस अगस्त 2023 के पश्चात प्रति छात्र सौ रुपये विलंब शुल्क के साथ परीक्षा शुल्क चालान के माध्यम से कोषागार में जमा करने की अंतिम तिथि 16 अगस्त। यानी 10 अगस्त के बाद यदि आप जाएंगे एडमिशन के लिए तो 11 से लेकर के 16 अगस्त तक छात्र भी एडमिशन ले सकते हैं, लेकिन इस बीच में उनकी जो फीस है, जो एक्चुअल फीस है, उसमें सौ रुपये लेट पेमेंट के साथ जमा करनी पड़ेगी। और कितनी फ़ीस है वो मैं इस वीडियो में भी बताऊँगा दोस्तों आगे। तो सोलह अगस्त तक लेट पेमेंट के साथ है और जब 16 अगस्त तक एडमिशन हो जाएंगे तो उसके बाद उनका जो डाटा है स्कूल के माध्यम से ऑनलाइन 20 अगस्त तक कराया जाता है। तो इसलिए तो इस तरीके से दोस्तों 5 अगस्त तक आपकी विदाउट लेट पेमेंट है और उसके बाद में यदि आप एडमिशन लेते हैं तो वो जो लेट पेमेंट के साथ आपको फ़ीस पे करनी पड़ेगी 16 अगस्त तक। तो कुल मिलाकर लास्ट डेट जो है वो 16 अगस्त है। 16 अगस्त के बाद फिर आपका कोई एडमिशन नहीं होगा। सो जो भी स्टूडेंट्स एडमिशन लेना चाहता है तो दोस्तों बिल्कुल समय का ध्यान रखिएगा और दोस्तों बात करते हैं फ़ीस के बारे में। और हाँ, एक चीज़ और मैं बताना चाहता हूँ दोस्तों, यहाँ पर आपने जो अपना डाटा कॉलेज में जमा किया है, ऑफलाइन फॉर्म भर के जमा किया है, तो उस फॉर्म के ऑनलाइन जो उन्होंने स्कूल के माध्यम से किया गया है, उस डाटा को आप 21 से लेकर 31 अगस्त के बीच में आप चेक भी कर सकते हैं, कोई आपकी कोई त्रुटि तो नहीं है, यानी कोई करेक्शन तो नहीं किया गया है, क्योंकि ऑनलाइन करते में कभी कभी ऐसा होता है कि कुछ सारी मिस्टेक्स हो जाती हैं। तो इसलिए आप 21 अगस्त से 31 अगस्त के बीच में आप विद्यालय जाकर अपना डाटा ज़रूर चेक कर लें कि भाई हमारा जो डाटा प्लीज़ आप एक बार चेक करा दीजिए, कोई करेक्शन हो तो आप उसमें बिल्कुल उन्हें बताएं, तो इस बीच में करेक्शन भी हो जाता है। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं फ़ीस के बारे में। दोस्तों अगली ये डिटेल है, देखिए दोस्तों, वर्ष 2024 की हाई स्कूल एवं इंटरमीडिएट परीक्षा के लिए परीक्षा शुल्क का विवरण है ये। तो यहाँ हम बात करेंगे सबसे पहले हाई स्कूल व्यक्तिगत, तो व्यक्तिगत मतलब प्राइवेट स्टूडेंट्स। तो दोस्तों यहाँ जो हाई स्कूल है, जो छात्र फेल हैं यानी कंप्लीट विषय के साथ में यूपी बोर्ड से हाई स्कूल करना चाह रहे हैं, तो उनकी जो फीस है दोस्तों यहाँ कुल मिलाकर ये सारे चार्जेस लगाने के बाद में यहाँ सात सौ छः रुपये उन्हें पे करनी होती है। तो टोटल जो फीस उन्हें पे करनी है हाई स्कूल के छात्रों को सात सौ छः रुपये पे करनी है। इसी तरीके से क्रेडिट वाले छात्र होते हैं दोस्तों, जैसे मान लीजिए जो छात्र अभी लास्ट ईयर दो या तीन सब्जेक्ट में फेल हो गए हैं और बाकी सब्जेक्ट्स में वो क्रेडिट ले रहे हैं, तो वो तीन सब्जेक्ट्स की फ़ीस जमा कर देते हैं, तो उनकी जो तीन या दो चार जो भी सब्जेक्ट्स हैं वो क्रेडिट छात्र कहलाए जाते हैं, तो उनकी फ़ीस जो है तीन सौ छः रुपये उन्हें जमा करनी होती है। और उसके बाद आती है दोस्तों इम्पोर्टेंट एंड काफ़ी सारी काफ़ी इंपॉर्टेंट यानी हाई स्कूल विनियम के अंतर्गत अतिरिक्त विषय की परीक्षा हेतु। तो यहाँ पर दोस्तों ये वो छात्र हैं, मान लीजिए अभी मैंने आपको वीडियो में बताया था स्टार्टिंग में कि विनियम के अंतर्गत जो मान करते हैं यानी टेंथ पास आउट तो हैं या और वो अपने सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन के लिए क्या दो विषय के साथ में कर रहे हैं या तीन विषय के साथ में कर रहे हैं, तो उनके लिए दो सौ छः रुपये प्रति सब्जेक्ट के हिसाब से फ़ी पे करनी होती है। मान लीजिए कोई छात्र है हाई स्कूल में संस्कृत से या उर्दू से करना चाह रहा है, तो उसको दो सौ छः रुपये एक सब्जेक्ट के हिसाब से देनी होती है। इसी तरीके से दोस्तों नीचे अब बात करते हैं इंटरमीडिएट की। दोस्तों यहाँ पर इंटरमीडिएट की जो कंप्लीट फ़ीस है, जो छात्र मान लीजिए फेल है और वो कंप्लीट विषय के साथ करना चाह रहा है, तो उसकी जो फीस है टोटल मिलाकर के सारे चार्जेस के साथ में आठ सौ छः रुपये फ़ीस उन्हें पे करनी होगी विद्यालय में। इसी तरीके से दोस्तों यहाँ नीचे आती है इम्पोर्टेंट काफ़ी इंटरमीडिएट विनियम के अंतर्गत। विनियम के अंतर्गत मैंने आपको समझाया था कि भाई वही यदि ट्वेल्थ स्टूडेंट्स पास है चाहे सीबीएसई बोर्ड से या फिर किसी अन्य बोर्ड से, और यूपी बोर्ड के माध्यम से एक या दो या तीन या चार विषय के साथ में कर रहा है फिर से इंटर डिफरेंट सब्जेक्ट के साथ में, तो उनकी जो फीस है दोस्तों पर सब्जेक्ट के हिसाब से दो सौ छः रुपये के हिसाब से फ़ी पे करनी होती है। तो मान लीजिए कोई छात्र है भाई फिजिक्स, केमिस्ट्री और Biology में एग्ज़ाम दे रहा है, तो वो विनियम के अंतर्गत आती है, तो उसकी जो फीस है दो सौ छः रुपये पर सब्जेक्ट के हिसाब से उन्हें, मान लीजिए तीन है तो दो सौ छः इंटू तीन के हिसाब से उन्हें फ़ीस पे करनी होती है। तो दोस्तों ये सारी फ़ीस थी जो आपको स्टूडेंट्स को एडमिशन के लिए देनी होगी। और इसमें दोस्तों जो फ़ीस है लगभग पचास या साठ रुपये स्कूल के माध्यम से थोड़ा सा एक्स्ट्रा लिया जाता है, क्योंकि उन्हें ऑनलाइन करने के नाम पर आपसे ले सकते हैं, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है।
तो सौ पचास रुपये के करीब शायद एक्स्ट्रा हो सकती है। तो जो मूल फीस है दोस्तों यही है, और जो लेट पेमेंट के साथ, हाँ, और जो यदि मैंने बताया था अभी डिटेल में आपको, देखिए लेट पेमेंट जब आपकी लग जाएगी, मान लीजिए आप 11 तारीख के बाद में, 11 अगस्त के बाद में यदि आप एडमिशन लेते हैं तो उस बीच में दोस्तों आपकी जो लेट पेमेंट है वो सौ रुपये लेट पेमेंट लगेगी टोटल फीस के अंदर। मान लीजिए कोई छात्र है भाई कंप्लीट विषय के साथ हाई स्कूल कर रहा है, सात सौ छः लग रही थी पहले, तो वो अब लेट पेमेंट के साथ उसे आठ सौ छः रुपये देने पड़ेंगे। इसी तरीके से भाई यहाँ पर विनियम के अंतर्गत है, कोई छात्र है भाई दो सौ छः रुपये एक सब्जेक्ट की लग रही थी, तो दो सब्जेक्ट की दो सौ छः इंटू दो प्लस सौ रुपये एक्स्ट्रा इसलिए लगेंगे कि विलंब शुल्क के साथ, यानी लेट पेमेंट के साथ में, तो ये लेट पेमेंट के साथ में आपको जमा करनी होती है। तो चलिए दोस्तों ये सारी डिटेल थी आपकी फीस से रिलेटेड और आपके कब तक आपको आवेदन करना है। चलिए।
चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं कि कहाँ से हम यूपी बोर्ड में टेंथ या ट्वेल्थ प्राइवेट के लिए आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों देखिए, हर साल की तरह जो राजकीय इंटर कॉलेज होते हैं, यानी जो फुली गवर्नमेंट कॉलेज हैं, गवर्नमेंट इंटर कॉलेज, जीजीआईसी, इस तरीके से कॉलेजों में प्राइवेट के लिए सेंटर बनाए जाते हैं। अब वहां जाकर आप अपने डिस्ट्रिक्ट के अंदर आप पता कर सकते हैं भाई राजकीय इंटर कॉलेज जहां पर भी हैं वहां जाकर आप, आप वहां से आप आवेदन कर सकते हैं, वहां पता कर सकते हैं कहां से प्राइवेट के लिए आवेदन हो रहे हैं। या फिर दोस्तों यदि आपको सटीक जानकारी चाहिए तो आप चाहते हैं, चाहें तो DIOS कार्यालय यानी जिला विद्यालय निरीक्षक कार्यालय आपके डिस्ट्रिक्ट के अंदर होगा, डिस्ट्रिक्ट मुख्यालय के अंदर होगा, आप वहां जाकर भी पता कर सकते हैं। और दोस्तों यदि फिर भी आप नहीं पता कर पा रहे हैं अपने डिस्ट्रिक्ट के अंदर, तो मैं कोशिश करूंगा कि आपके लिए कंप्लीट वीडियो आपके डिस्ट्रिक्ट की ला कर दूं कि आपके डिस्ट्रिक्ट के अंदर कहां कहां सेंटर बनाए गए हैं प्राइवेट के लिए। सो आप मुझे कमेंट बॉक्स में आप मुझे लिख सकते हैं कि भाई आप कौन से डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग कर रहे हैं, आप किस डिस्ट्रिक्ट का पता करना चाह रहे हैं, तो मैं एक कंप्लीट वीडियो लाने के लिए आपके लिए कोशिश करूँगा। तो दोस्तों तो ये थी हमारी कुछ इंपॉर्टेंट जानकारियाँ। तो दोस्तों अब बात करते हैं ऐसे सवालों के बारे में जो अधिकतर स्टूडेंट्स के मन में रहते हैं, काफ़ी सारी कन्फ्यूजन स्टूडेंट्स की रहती है। तो दोस्तों वो सारी डिटेल आप क्वेश्चन के माध्यम से आपकी क्लियर करने वाला हूँ। तो दोस्तों सबसे पहला जो क्वेश्चन आता है स्टूडेंट्स का कि क्या जो हम विनियम के अंतर्गत मान लीजिए पहले छात्र पास थे और दोबारा से विनियम के अंतर्गत एक या दो विषय के साथ में कर रहा है, तो क्या उसकी जो मार्कशीट है वो कंबाइंड आती है या अलग अलग आती है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर जो मार्कशीट है आप जो बाद में विनियम के अंतर्गत आप कर रहे हैं एक या दो विषय के साथ में, तो वो मार्कशीट दो या तीन विषय की अलग ही आती है। तो जहाँ भी जिस भी वैकेंसी में आप इसका यूज़ करते हैं तो आप दोनों ही मार्कशीट को आपको लगाना होता है। इसी तरीके से अगला क्वेश्चन है हमारा कि क्या ऐसे छात्र जो डिस्ट्रिक्ट से बाहर के हैं यानी दूसरे डिस्ट्रिक्ट में प्राइवेट के लिए आवेदन कर सकते हैं या नहीं कर सकते? तो बिल्कुल आवेदन आप कर सकते हैं। मान लीजिए आप किसी दूसरे डिस्ट्रिक्ट में हैं और आप आ, किसी अन्य डिस्ट्रिक्ट से, यूपी के अन्य डिस्ट्रिक्ट से आप आवेदन करना चाहते हैं प्राइवेट के लिए, तो बिल्कुल आप बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं, कोई समस्या आपको नहीं आती है। अच्छा, अगली क्वेश्चन आता है दोस्तों, क्या प्रदेश से बाहर यानी जो यूपी स्टेट से बाहर हैं और वो यूपी बोर्ड से प्राइवेट टेंथ या ट्वेल्थ करना चाह रहे हैं, तो दोस्तों यहाँ पर ऐसे छात्रों को जो प्रदेश से बाहर के छात्र हैं उन्हें कम से कम दो वर्ष का यूपी में रहने का रेजिडेंस प्रूफ उन्हें देना पड़ता है आवेदन पत्र के साथ में, तो तब वो आवेदन कर पाते हैं।
और दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि क्या जो कारागार में यानी जो जेल में बंद हैं बंदी, वो मान लीजिए आठवीं पास करने के बाद में पर आठवीं पास कर रखी है या फिर टेंथ पास कर रखी है, वो अपनी टेंथ करना चाह रहे हैं प्राइवेट या फिर ट्वेल्थ करना चाह रहे हैं, तो ऐसे छात्र भी क्या आ, कर सकते हैं आवेदन प्राईवेट फोर्म में या नहीं कर सकते? तो बिल्कुल ऐसे छात्र भी डायरेक्ट कर सकते हैं। मान लीजिए कोई बच्चा है, कोई स्टूडेंट है जो जेल के अंदर बंद है, आठवीं क्लास उन्होंने पास की है, तो वो डायरेक्ट टेंथ कर सकता है यूपी बोर्ड के माध्यम से प्राइवेट, बस बीच में एक या दो साल का गैप जरूर होना चाहिए। इसी तरीके से मान लीजिए कारागार में बंद है कोई छात्र और वो टेंथ पास आउट तो है लेकिन ट्वेल्थ करना चाहता है, बीच में गैप के साथ में वो प्राइवेट कर सकता है डायरेक्ट ट्वेल्थ, ठीक है। इसी तरीके से अगला क्वेश्चन आता है कि क्या सेना में जो भर्ती है कर्मचारी वो अपनी टेंथ या ट्वेल्थ कर सकते हैं डायरेक्ट या नहीं कर सकते? तो बिल्कुल ऐसे छात्र भी कर सकते हैं। मान लीजिए ऐसे कर्मचारी सेना में जो आठवीं पास आउट करने के बाद में सेनारत हैं और वो अपनी टेंथ करना चाहते हैं, तो वो आठवीं के बेस पे डायरेक्ट अपनी टेंथ कर सकते हैं। इसी तरीके से यदि टेंथ के बेस पे यदि वो कर्मचारी हैं, कार्यरत हैं और वो अपनी ट्वेल्थ करना चाहते हैं, तो वो टेंथ के बेस पे वो भी डायरेक्ट ट्वेल्थ कर सकते हैं। तो, तो दोस्तों अगला क्वेश्चन हमारा ये है कि क्या आ, किसी छात्र के पहले जो पास आउट टेंथ या ट्वेल्थ की है वो अपने नंबर बढ़ाने के लिए फिर से टेंथ या ट्वेल्थ कर सकता है या नहीं कर सकता सेम सब्जेक्ट के साथ में? तो दोस्तों नहीं, बिल्कुल नहीं कर सकता। जिन सब्जेक्ट के साथ आपने पहले पास आउट किए हैं तो आप उस सेम सब्जेक्ट के साथ दोबारा नहीं कर पाते हैं। यदि आप फेल हैं तो उसमें बात अलग है, संपूर्ण विषय के साथ आप कर लेते हैं, लेकिन यदि आप पास हैं तो ऐसा नहीं कि भाई आप नंबर बढ़ाने के उद्देश्य से आप दोबारा से अप्लाई करें, तो ये नियम के भी विरुद्ध है, आप नहीं इसमें अप्लाई भी नहीं कर सकते। इसी तरीके से एक लास्ट और आखिरी सवाल ये है कि भाई क्या सीबीएसई बोर्ड के छात्र यूपी बोर्ड के माध्यम से विनियम के अंतर्गत एक या दो विषय के साथ में कर सकते हैं, नहीं कर सकते, या ये कह लीजिए कि पहले उनके पास जो कंप्लीट मार्कशीट है टेंथ या ट्वेल्थ की वो सीबीएसई बोर्ड की है और बाद में उन्होंने जो एग्ज़ाम देंगे वो तीन सब्जेक्ट या दो सब्जेक्ट्स ही विनियम के अंतर्गत यूपी बोर्ड के माध्यम से, तो वो मार्कशीट उनके पास में अलग आएगी, तो किस तरीके से उसका वो यूज़ करेंगे? तो बिल्कुल कोई समस्या ऐसे छात्रों को नहीं आती है। तो बिल्कुल जब भी कहीं भी जिस भी वैकेंसी में मांगी जाती है या किसी मार्कशीट को दोनों को साथ लगा सकते हैं, कोई ऐसा कोई आपको प्रॉब्लम नहीं आती है। तो दोस्तों ये थे आपके काफ़ी सारे कन्फ्यूजन वाले सवाल जो अधिकतर कमेंट में मैं पढ़ता रहता हूँ। तो मैंने कोशिश की है कि आपके लिए कंप्लीट वीडियो लाने की। तो आई होप दोस्तों आपके सारे प्राईवेट फोर्म से रिलेटेड कंफ्यूजन दूर हो पाए होंगे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।